हेलो दोस्तों, एक बार फिर स्वागत है आपका हमारे चैनल पर। मेरा नाम है वरुण और हम बात कर रहे हैं CUET की। तो यार दिल्ली यूनिवर्सिटी, दिल्ली यूनिवर्सिटी बहुत ही प्रोमिनेंट यूनिवर्सिटी है भारत की, और उसके अंदर दो ही बहुत बड़े प्रोमिनेंट कॉलेज कौन कौन से, एक तो hansraj college हो गया और दूसरा हिंदू कॉलेज हो गया। इन दोनों कॉलेज की लाइब्रेरी तो आप बहुत अच्छे से जानते होंगे, मतलब आप नहीं जानते तो इनके स्टूडेंट से पूछिए कि कितनी ज्यादा राइवलरी है इन दोनों के बीच। और इन्हीं दोनों की राइवलरी को लेते हुए हम यहां कंपेयर करने वाले हैं इन दोनों कॉलेजेस को कि कौन सा बेस्ट हम बेस्ट है आपके लिए। इसके लिए क्या करना है आपको, ये दोस्तों मैं भी शेयर कर दीजिए ताकि उन तक भी ये खबर पहुंच जाए, कंपैरिजन पहुंच जाए। साथ ही साथ आपको चैनल सब्सक्राइब करना है ताकि CUET की हर जानकारी आपको यहीं इसी चैनल पर मिल जाए। तो भाई क्या है हमारा आज का topic, Hansraj college versus Hindu college. दोनों ही दिल्ली यूनिवर्सिटी के बहुत ही बड़े कॉलेजेस हैं, अच्छा खासा नाम है, कोएड कॉलेज है दोनों, और बड़े बड़े एलुमनाई यहां से निकल चुके हैं। भाई अगर हम बात करें hansraj college, शाहरुख खान को कौन नहीं जानता भाई, भारत तो ठीक है, दुनिया भर के लोग शाहरुख खान को जानते हैं। और भैया वो कहां से पढ़े लिखे हैं, वो hansraj college के एलुमनाई। अर्जुन रामपाल, अर्जुन रामपाल का नाम भी सुना होगा भैया, ये हिंदू कॉलेज वाले व्यक्ति विशेष है, ऐसी बात नहीं है। तो अच्छी खासी राइवलरी है दोनों कॉलेजेस में। चलिए स्टार्ट कर लेते हैं यहाँ पे कॉलेज कंपैरिजन दो बड़े बड़े कॉलेज का दिल्ली यूनिवर्सिटी। hansraj college के स्टैब्लिशमेंट की बात करें तो 1948 में इसको स्टैब्लिश किया गया था दिल्ली यूनिवर्सिटी में, और यहां पे 1899 हिंदू कॉलेज उससे पहले का है भाई साहब, 50 साल पहले बहुत होता है यार, अपने आप में बहुत बढ़िया है। एफिलिएशन की बात करें तो दिल्ली यूनिवर्सिटी से दोनों एफिलिएटेड है, बिल्कुल एक्रेडिट किए गए हैं नेक के द्वारा। यहां एडमिशन डिटेल की बात करें तो एचआरसी, एचआरसी क्या है भैया, क्या है एचआरसी? hansraj college है ना। इस पे जाएंगे एचआरसी एडमिशन पे, एचआरसी इंफ्रास्ट्रक्चर पे आप जाओगे तो वहां पर आपको पूरी डिटेल मिल जाती है। रिकॉग्नाइज बाय यूजीसी और अप्रूव बाय यूजीसी, दोनों कॉलेजेस के साथ ये है। साथ ही साथ यहाँ पर फीस फी डिटेल्स और एचआरसी की बात करें तो वो भी एचआरसी फीस पे जाके आपको फीस वगैरह पता चल जाती है। इंफ्रास्ट्रक्चर की फैसिलिटी की बात करें तो भैया लाइब्रेरी फैसिलिटी है, बैंक है, मेडिकल फैसिलिटी, सेमिनार हॉल है, हॉस्टल्स हैं, स्पोर्ट्स फैसिलिटी है, ये सारी की सारी फैसिलिटी आपको hansraj college में भी मिलने वाली है सेम टू सेम। अगर हम यहां Ranking की बात कर ले दोनों कॉलेजेस की, तो भैया इंडिया टुडे ने चौथे नंबर पर सारे इंडिया के बेस्ट कॉलेजेस में hansraj college को रैंक दी थी 2021 में। साथ ही साथ यहां पे एनआईआरएफ की Ranking की बात करें हिंदू कॉलेज की, तो भैया यहां पे नौवें नंबर पर रखा था हिंदू कॉलेज को एनआईआरएफ ने। इंडिया टुडे की Ranking की बात करें तो भैया यहां पर पहले नंबर पर आर्ट्स और साइंस फील्ड में किसको, हिंदू कॉलेज को रखा था। और यहीं पे कॉमर्स की फील्ड में बात करें तो दूसरे नंबर पर इंडिया टुडे की Ranking में आ रहा था हिंदू कॉलेज। और Ranking देख लें।
Courses की बात करें, कोर्स अगर भाई देखें दोनों में तो बहुत ही प्रोमिनेंट कोर्स सारे कराए जाते हैं। यहाँ पर यूजी पीजी की बात करें तो बीए ऑनर्स, बीए हो गया, बीएससी, बीएससी ऑनर्स हो गया, पीजी में एमए कर लो, एमएससी कर लो, सर्टिफिकेट कोर्सेज हैं, प्रोग्राम करवाते हैं अलग से, डिप्लोमा हो गया, एडवांस डिप्लोमा होगा, प्रोफेशनल कोर्सेज हैं, तो ये सारे के सारे कोर्सेज अवेलेबल है hansraj college में। यहाँ अगर हिंदू कॉलेज की बात कर ले तो दिल्ली यूनिवर्सिटी से यहाँ यूजी के तीन साल के कोर्सेज और पीजी के दो साल के कोर्सेज। यूजी में बीएससी, बीए, बीकॉम के कोर्सेज कराए जाते हैं। पीजी में बात करें दो साल के कोर्सेज में तो एमए, एमएससी वगैरह यहाँ पर करवाए जाते हैं कोर्सेज। इसके अलावा बहुत सारे वेरियस डिपार्टमेंट में अलग-अलग प्रोग्राम जो हैं वो कौन से कराए जाते हैं आपके, जो डिप्लोमा सर्टिफिकेट प्रोग्राम्स हैं वो भी कराए जाते हैं। यहाँ डिपार्टमेंट्स देखें तो भाई बहुत सारे डिपार्टमेंट्स मिल जाएंगे hansraj college में आपको। डिपार्टमेंट ऑफ बॉटनी हो गया, डिपार्टमेंट ऑफ केमिस्ट्री हो गया, कंप्यूटर साइंस डिपार्टमेंट है, इलेक्ट्रॉनिक्स का है जो साइंस डिपार्टमेंट के अंदर आ रहा है, इलेक्ट्रॉनिक्स का है, इंग्लिश डिपार्टमेंट है, कॉमर्स हो गया जो कि भी आपका कॉमर्स डिपार्टमेंट के अंदर आएगा। यहाँ हिंदू कॉलेज में भी बॉटनी डिपार्टमेंट है, इकोनॉमिक्स डिपार्टमेंट है, Hindi department, mathematics, physics, Sanskrit, statistics, ये सारे के सारे डिपार्टमेंट हैं जो प्रॉपर कोर्सेज आपको कंडक्ट यहाँ पर करवाते हैं यूजी और पीजी के। भाई साहब यहाँ एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया, सिलेक्शन क्राइटेरिया देखें दोनों कॉलेजेस के तो भाई क्या है, क्या है, बीएससी या बीएससी ऑनर्स अगर आप करना चाह रहे हैं तो भैया बारहवीं पास तो होना अनिवार्य है और मिनिमम 45% मार्क्स यहाँ पे होने चाहिए मैथमेटिक्स, फिजिक्स और केमिस्ट्री में। ठीक है भैया, अगर बीए बीकॉम आप करना चाह रहे हैं, बीए और बीए ऑनर्स करना चाह रहे हैं तो यहां पर बारहवीं कक्षा में 45% मार्क्स आपके रिकॉग्नाइज्ड बोर्ड से होने चाहिए। और दोनों के लिए याद रखिए अभी से CUET जो है यूजी वाले एंट्रेंस एग्जाम के मार्क्स भी जो है स्कोर कार्ड वो अनिवार्य है, उसके बेसिस पर ही आपकी मेरिट बनने वाली है जो कि आ चुकी है, आपको पता होगा। यहां हिंदू कॉलेज की बात करें तो बीए ऑनर्स के लिए एलिजिबिलिटी यहां पर हाई सेकेंडरी बोर्ड में क्या है 97% होने चाहिए। और एमए एलिजिबिलिटी यानी यूजी कोर्सेज के बाद पीजी कोर्सेज की बात करें तो डिग्री आपने जो है करी हो बैचलर डिग्री ग्रेजुएशन 60% मार्क्स। ठीक है, तो भाई ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है। यहाँ पर अलग अलग चीजें आपको देखने मिल रही हैं। ये हम हिंदू कॉलेज अपने आप में बहुत ही प्रोमिनेंट हो जाता है। इंफ्रास्ट्रक्चर देख ले तो भैया लाइब्रेरी फैसिलिटी है हंसराज में, कैंटीन है, hostel facility, ATM, sports ground है, ऑडिटोरियम, लेबोरेटरी, सारी की सारी सुविधाएं जो है यहाँ मुहैया है। वैसे ही अगर हिंदू कॉलेज से कंपेयर करें तो यहाँ फूड कोर्ट भी है, sports facility, library, gymnasium, auditorium, seminar hall extra है, स्टेशनरी शॉप वगैरह, ये सारी चीजें आपको यहाँ पर एक्स्ट्रा मिल जाती हैं। और स्कॉलरशिप्स भाई बहुत इंपॉर्टेंट चीज होती है। Scholarship क्यों होती है? क्योंकि भैया यहाँ आपकी फीस में वेवर हो जाता है, माफ हो जाती है फीस। फीस के अलावा एक्स्ट्रा आपको पॉकेट मनी भी मिल जाती है, ठीक है। सो Scholarship क्या है, कैसी है, देखें तो भैया hansraj college में टीचर्स और गवर्निंग बॉडी जो है वो भैया डोनेट करते हैं, कुछ पैसा कंट्रीब्यूट करते हैं और उससे प्राइज और Scholarship क्या है बच्चों को दिए जाते हैं। इसके अलावा यहाँ पर Scholarship के लिए बहुत सारे इंटरेस्ट, जो भी भैया पैसा आपने डोनेट करे उन डोनेशन के बाद जो इंटरेस्ट आ रहा है उस इंटरेस्ट का क्या करेंगे, ये Scholarship प्रोवाइड करवाते हैं। Scholarship जो है स्पेसिफिक क्राइटेरिया पे बिलोंग करती है। कैसे, एक तो मेरिट बेस यहाँ पर Scholarship हो जाती है, नीड बेस्ड Scholarship हो जाती है। देखो मेरिट बेस में भैया जो बहुत ही अच्छा प्रदर्शन करते हैं, अपना हायर स्टैंडर्ड जो दिखाते हैं बच्चे मेरिट में आते हैं अपने अपने रिस्पेक्टिव कोर्स के, उनको दी जाती है। इसके अलावा नीड बेस्ड में हो गया कि भाई आपकी फैमिली का बैकग्राउंड थोड़ा सा कंडीशन गड़बड़ है, लो इनकम ग्रुप से बिलोंग कर रहे हैं या फिर सारी समस्याएं जो है उनको नीड बेस्ड कैटेगरी के अंदर लाते हैं। बाकी कैटेगरी जो है कैटेगरी बेस्ड भी यहाँ पर S C S T O B C की अलग अलग आपको Scholarship प्रोवाइड करी जाती है। यहाँ अगर हम हिंदू कॉलेज की बात कर ले तो प्रेमवती रघुवीर सिंह Scholarship प्रोवाइड करी जाती है। इसके अलावा आरबी राम किशन दास Scholarship प्रोवाइड की जाती है और भैया चौधरी भगवान सिंह चौहान जो है मेमोरियल Scholarship भी यहाँ दी जाती है। राय अक्षरू राम Scholarship दी जाती है, एसपी रैना मेमोरियल Scholarship यहाँ पे प्रोवाइड की जाती है। तो यहाँ ज्यादा है स्कॉलरशिप्स आपके कंपैरिजन में किसके, hansraj college के। हालांकि याद रखिए ये भी सारी आपकी मेरिट बेस और साथ ही साथ यहाँ पर आपकी नीड बेस्ड जो है Scholarship है, नीड बेस्ड, ठीक है। तो याद रखिएगा सारी है, यहाँ थोड़ी ज्यादा है, यहाँ थोड़ी कम है, लेकिन है तो दोनों जगह पे। और Placements अगर देख लें तो भाई कोई भी बच्चा है अगर कॉलेज में पढ़ रहा है तो कॉलेज की पढ़ाई कंप्लीट करने के बाद वो यही चाहता है कि अच्छी से अच्छी नौकरी उसको मिल जाए। तो Placement के जरिए ही ये कॉलेज ये काम बच्चों का करवाता है। और Placements देखें अगर रिकॉर्ड की बात करें तो यहां पर बीस दशमलव पांच यानी साढ़े बीस लाख प्रति वर्ष का सालाना पैकेज जो है यहां पर हाईएस्ट पैकेज hansraj college में गया था। और भैया लोएस्ट पैकेज की बात करें तो मतलब एवरेज है, लोएस्ट क्या है 5.7 एलपीए का एवरेज पैकेज यहां पर बच्चों को मिला है। और यहां पर ग्रॉस अगर बात करें सारे ऑफर को मिला के तो 9.7 करोड़ के टोटल साल भर के वार्षिक 2021 के ये डेटा की बात कर रहे हैं, इसमें आपको Placements दिए गए हैं बच्चों। यहां अगर हम कंपेयर हिंदू कॉलेज से कर रहे हैं तो उनकी बात करें तो यहां पर 19.3 एलपीए का हाईएस्ट पैकेज था और जो है एवरेज पैकेज वो 8.4 एलपीए का यहां मिला है। तो भैया कंपैरिजन आप दोनों देख पा रहे हैं, हाईएस्ट पैकेज जरूर कम है लेकिन एवरेज पैकेज आप देखेंगे तो 8.4 इसकी 5.7 की तुलना में बहुत ज्यादा हो जाता है जो कि यहां पर मिला है। तो भैया बेस्ट इंस्टीट्यूट इसीलिए नहीं हिंदू कॉलेज को अपने आप में बोल देते हैं। इसके अलावा इंटर्नशिप की बात करें भैया, देखो यार टीएनपी सेल होता है, ट्रेनिंग एंड Placement है, तो Placement तो हमने देख लिया, ट्रेनिंग के लिए क्या कैसी व्यवस्था करवाते हैं, तो भैया इंटर्नशिप वगैरह जो करवाई जाती है hansraj college में, फैसिलिटी जो है स्टूडेंट को दी जाती है अलग अलग इंटर्नशिप के लिए, जो कि एकेडमिक ईयर में होती है अलग अलग, मतलब हर each to each academic year में, और अलग अलग रेपुटेटेड कंपनीज के साथ यहां पर इंटर्नशिप करने का मौका hansraj college के बच्चों को मिल जाता है। ठीक है, साथ ही साथ देख ले कौन कौन से, तो ईवाई हो गया, अर्नेस्ट एंड यंग, ओयो जो भी बहुत तेजी में चल रहा है, डिश टीवी हो गया, फोन पे हो गया, एनडीटीवी हो गया, एमजी हो गया, ओयो के अलावा डिश टीवी, ये डबल हो चुके हैं। तो भैया इन सारी की सारी कंपनीज में आपको इंटर्नशिप के लिए प्रोग्राम करवाए जाते हैं। कहां पर? hansraj college. वहीं अगर हिंदू कॉलेज की बात करें तो वो भैया और बड़ी बड़ी कंपनियां हो गई, जैसे भैया गूगल हो गई, मारुति सुजुकी हो गई, डी सौ हो गई, डेलॉइट हो गई, एचडीएफसी बैंक हो गई, केपी मॉर्गन हो गए, ये सारे के सारे भैया यहाँ पे इन बड़ी बड़ी कंपनीज में इंटर्नशिप बच्चों की करवाते हैं। तो भाई कहां से खराब, यहाँ हर चीज में यहाँ हिंदू कॉलेज का पलड़ा जो है वो भारी ता लग रहा है। देख लेते हैं अपॉर्चुनिटीज की बात भैया, अपॉर्चुनिटी अभी तो ऐसा जा रहा है पलड़ा, है ना। चलो अपॉर्चुनिटीज में बात करें तो एम्प्लॉयमेंट अपॉर्चुनिटीज जो है यहाँ पर कोर जॉब्स को थोड़ी सी ज्यादा, कोर जॉब्स में ज्यादा अपॉर्चुनिटी दी जाती है hansraj college में। और भैया मेजोरिटी जो है वो बच्चे इंडिया में जॉब करते हैं, है ना। बहुत बढ़िया। Placement सपोर्ट्स की बात करें तो यहां पर ऑर्गेनाइज्ड और प्रोएक्टिव जो सेल है, Placement प्रोसेस जो है वो करवाई जाती है। एलुमनाई नेटवर्क बड़ा ही स्ट्रांग है, कहां का, कहां का भैया hansraj college का। बिल्कुल ऑब्वियस सी बात है, एलुमनाई एक से एक एलुमनाई निकले हैं तो भैया अच्छा खासा स्ट्रांग नेटवर्क तो होगा ही। अगर हम हिंदू कॉलेज की बात करें इंटर्नशिप में, तो इंटर्नशिप और इंडस्ट्रियल प्रो, जो प्रोजेक्ट है भैया वहां पर फैकल्टी रिसर्च प्रोग्राम हर सेमेस्टर में बच्चों को ऑफर करवाए जाते हैं। साथ ही साथ एम्प्लॉयमेंट अपॉर्चुनिटी में बात करें तो हायर कोर जॉब्स यहां पर मिलती है और मैक्सिमम बच्चे जो है वो खुद के स्टार्टअप अपने स्टार्ट कर लेते। तो भैया स्टार्टअप को बढ़ावा तो यहाँ हिंदू कॉलेज में मिल रहा है। हायर स्टडीज की प्रेफरेंस की बात करें तो भैया बहुत सारे बच्चे जो हैं क्या कर रहे हैं, इंडिया में हायर स्टडीज को चुन लेते हैं। Placement सपोर्ट के लिए ऑर्गेनाइज और प्रोएक्टिव प्रोसेस है यहाँ पर भी हिंदू कॉलेज में। और भाई साहब यहाँ का एलुमनाई नेटवर्क भी बड़ा तगड़ा है, ठीक है, हिंदू कॉलेज का बहुत बढ़िया। अगर कैंपस की लाइफ की बात करें, ये बहुत सारे बच्चे जानना चाहते हैं हर जगह से कि भैया चलो हमने एडमिशन ले लिया लेकिन कैंपस में मजा आएगा कि नहीं आएगा, कैंपस मतलब कॉलेज के कैंपस में क्या ही मजा आता है। तो चलिए देख लेते हैं। स्पोर्ट्स फैसिलिटी बच्चों के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है यार। देखो यार, भारत का हर व्यक्ति, हर बच्चा क्रिकेट देखते हुए बड़ा हुआ। ऐसा जरूरी नहीं है कि क्रिकेट ही देखा है, लेकिन बहुत सारे बच्चों में अगर हम देखें तो क्रिकेट सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है। उसके बाद फिर हम हॉकी, बास्केटबॉल, बैडमिंटन और बाकी की तमाम जो खेल गतिविधियां हो उसमें पार्टिसिपेट करते हैं और वो बहुत जरूरी है स्पोर्ट्स फैसिलिटी के हिसाब से। और यहाँ बहुत ही अच्छी स्पोर्ट्स फैसिलिटी प्रोवाइड करी जाती है, अलग-अलग स्पोर्ट्स के ग्राउंड्स हैं और कोचिंग के लिए यहाँ पर कोचेस जो है वो भी प्रेजेंट रहते हैं। तो भैया यहाँ तो मजा आ गया। अब यहां बात करें हिंदू कॉलेज में तो सेम टू सेम डिट्टो, बल्कि थोड़ा सा ऊपर ही ले लो कि स्पोर्ट्स फैसिलिटी में अलग-अलग स्पोर्ट्स ग्राउंड है, कोचिंग प्रेजेंट है, यहां पर कोच जो है आपको कोचिंग देते हैं। और भैया इन दोनों में तो भैया जब भी कोई भी चैलेंजेस होते हैं, कोई भी स्पोर्ट्स टूर्नामेंट होते हैं तो भैया बड़ा मजा आता है दोनों की राइवलरी में। कॉलेज इवेंट्स की बात करें तो भैया यहाँ पर बहुत ज्यादा तो नहीं होते, मॉडरेटली hansraj college में ये कैलेंडर जो है 1 से 3 महीने का बिजी रहता है कॉलेज इवेंट्स को लेके। लेकिन यहाँ पर बात करें हिंदू कॉलेज में तो भैया बहुत सारे प्रोग्राम होते हैं as compare to Hansraj college. यहाँ भी सेम 1 से 3 महीने का कैलेंडर बिल्कुल भरा रहता है। इसको लेके, इवेंट्स को लेके। अगर फूड की बात करें तो भैया बहुत अच्छी फूड अवेलेबिलिटी, मैस फूड है। ड्रेस कोड की बात करें तो ना कोई ड्रेस कोड नहीं है भैया, जो चाहो वो पहन सकते हो आप, यही तो आजादी है, है ना। नहीं, ड्रेस कोड में थोड़ा सा अजीब सा लगता है, अच्छा भी लगता है, बहुत अच्छा लगता है, लेकिन थोड़ा अजीब भी लगता है। तो यहाँ भैया मैस फूड अवेलेबिलिटी है और स्टूडेंट यहाँ पर ड्रेस कोड की बात करने का ही नहीं है, कोई ड्रेस कोड यहाँ भी नहीं है, जो कि बहुत अच्छी बात है। मतलब लड़कों को तो लगता यही है कि यार एक दो कपड़े, हाँ कई बार दुख, दुख भी होता है यार यही यही कपड़े पहन रहे हैं, नए खरीदने पड़ेंगे। गर्ल्स के साथ ये ज़्यादा समस्या हो जाती है, तो उनके लिए बहुत सारी ड्रेसेस की <laughs> ज़रूरत पड़ जाती है। कॉलेज का कल्चर की बात करें भाई, कल्चर तो कल्चर है भैया, भारत का कल्चर कॉलेज के कल्चरों में बहुत साफ झलकता है, याद रखिएगा। तो hansraj college में यहाँ लोकेशनल डाइवर्सिटी है, पूरे भारत के बच्चे जो हैं यहाँ के पढ़ते हैं, तो पूरा भारत आप देखना चाहो तो यहाँ दिल्ली यूनिवर्सिटी के कॉलेजेस में आपको देखने को मिल जाएगा। हर स्टेट से बच्चे आपको मिलेंगे, चाहे वो साउथ के हों, नॉर्थ ईस्ट के हों, कहीं के भी हों, सेंट्रल इंडिया के हों, है ना। तो भाई आपको सारे बच्चे यहाँ पर मिल जाने वाले हैं, क्योंकि लोकेशनल डाइवर्सिटी है और सबको बराबरी का अधिकार है यहाँ पे एडमिशन लेने का, अगर आपके कट ऑफ अच्छे मार्क्स आए हैं तो। यहाँ स्टूडेंट सपोर्ट सर्विसेज की भी बात करें तो भैया टीचर्स हैं और स्टूडेंट के बहुत सारे अलग-अलग ग्रुप्स हैं जो यहाँ पर सपोर्ट के लिए तत्पर रहते हैं। लैंग्वेज यूज्ड इन कैंपस की बात करी जाए तो कोई ऐसी <laughs> लैंग्वेज नहीं है जो पर्टिकुलर होगी, इंग्लिश ही बोलना है, हिंदी बोलना है, आप जो चाहे वो बोल सकते हैं, लेकिन हाँ इंग्लिश को थोड़ी सी तवज्जो ज्यादा कैंपस में दी जाती है। यहाँ हिंदू कॉलेज की बात कर लें तो वही सेम चीज है, लोकेशनल डाइवर्सिटी है आपकी, ऑल ओवर द इंडिया के स्टूडेंट यहाँ पर, इंडिया नहीं फॉरेन के बच्चे भी आते हैं पढ़ने को यहाँ पे, तो बहुत सारे बच्चे मिल जाते हैं आपको यहाँ पर हर जगह के। स्टूडेंट सपोर्ट सर्विसेज अवेलेबल है, टीचर्स को लेके, स्टूडेंट ग्रुप्स को लेके बहुत सारे ऐसे ग्रुप्स प्रेजेंट हैं जो बच्चों में यहाँ पर सपोर्ट सिस्टम प्रोवाइड कराते हैं। लैंग्वेज की बात करें तो भैया कोई भी ऐसी लैंग्वेज है नहीं जो पर्टिकुलर हो, लेकिन फिर भी इंग्लिश इज इंग्लिश, इंग्लिश को तवज्जो यहां भी कैंपस में दी जाती है।
बहुत बढ़िया हो गई बात कल्चर की। सपोर्ट स्टाफ की बात करें तो सपोर्ट स्टाफ में कोई भी पर्टिकुलर लैंग्वेज नहीं, सपोर्ट स्टाफ क्या ही है, वो तो भैया दिल्ली से है भाई, है ना, तो दिल्ली की नेटिव लैंग्वेज का यूज कर लेते हैं, बाकी जहां से हैं वहां की भी कर लेते हैं, ऐसी कोई जरूरत नहीं है, ठीक है। ऐसे ही नॉट रिस्ट्रिक्टेड यहां भी है हिंदू कॉलेज में सपोर्ट स्टाफ के लिए, वो अपनी नेटिव लैंग्वेज बोल सकते हैं। डिस्क्रिमिनेशन की बात कर ले भैया, क्या यहां पर ऊंच नीच या फिर बात करें भेदभाव, तो भेदभाव टाइप की कोई हरकतें हैं क्या? तो ए है, भारत में सब बराबर है भैया, किसी भी प्रकार का आर्टिकल 15 के हिसाब से सब समान है, और किसी भी प्रकार से चाहे वो रेस हो, कास्ट हो, सेक्स हो, प्लेस ऑफ बर्थ हो, और भैया कलर अलर हो, ठीक है, तो किसी भी बेसिस पर डिस्क्रिमिनेशन यहां नहीं होता है। सेम टू सेम इत्थे भी है क्या भैया, क्या हिंदू कॉलेज में भी कोई भेदभाव जो है नहीं किया जाता, ठीक है, बहुत बढ़िया। चलिए आगे कल्चर के बाद हम बात करते हैं एकेडमिक लाइफ की। भैया देखो यार, कुल मिला के एडमिशन ले लिया है तो कैंपस के बाद कॉलेज तो जाना है, और कॉलेज में एकेडमिक सेशन कैसा होता है, क्या पढ़ाई होती है, कितनी फाड़ पढ़ाई होती है कि भाई हमसे हो पाएगा कि नहीं हो पाएगा, है ना। तो यहाँ एकेडमिक लाइफ की बात कर ले hansraj college में, तो एकेडमिक शेड्यूल जो है मॉडरेट है, बहुत ही ज्यादा बिजी शेड्यूल नहीं होता है बच्चों का। ऐसा नहीं है कि बहुत ही क्लास लग रही है, 5 से 15 लेक्चर जो है प्रति जो सप्ताह है वीक में लग जाते हैं, बहुत ज्यादा मॉडरेट है यहाँ पे, ठीक है। अगर बात करें हिंदू कॉलेज में तो यहाँ भी कोई बहुत ज्यादा आपके लेक्चर्स नहीं होते हैं, 5 से 15 लेक्चर प्रति सप्ताह आपके यहाँ रहते हैं, तो बहुत ज्यादा यहाँ पे हेक्टिक शेड्यूल नहीं है, याद रखिएगा। अगर एग्जाम की फ्रीक्वेंसी की बात करें, टेस्ट वगैरह की बात करें, तो यहाँ पे easy to score by writing form of text book, text book के हिसाब से आपने लिख दिया है तो आपको अच्छे से मार्क्स मिल जाते हैं। लेकिन यहां पे अगर हिंदू कॉलेज की बात करें तो भैया इंजीनियर वाली हरकतें हैं, रात के एक दिन पहले ही पढ़ते हैं पेपर होने के, ठीक है, तो स्कोर इनको इजीली मिल जाते हैं क्योंकि भाई इनको पता है कि क्या ही पढ़ना होता है, ठीक है। तो यहाँ ये चीज है हिंदू कॉलेज के साथ, बहुत बढ़िया। अकेडमिक लाइफ में आगे हम बात करें यहाँ टीचिंग मेथोडोलॉजी की कि कैसे क्या पढ़ाई की तकनीकें हैं, तो भैया प्रैक्टिकल डिस्कशन तो होता है, साथ ही साथ केस स्टडी को यहां पर तवज्जो दी जाती है, इंडस्ट्रियल विजिट वगैरह ज्यादा नहीं दिए जाते, नहीं कराए जाते। ऐसे ही हिंदू कॉलेज के साथ है कि प्रैक्टिकल डिस्कशन तो होते हैं, यहां पर केस स्टडी को तवज्जो दी जाती है और इंडस्ट्रियल विजिट को ज्यादा तवज्जो नहीं दी जाती। साथ ही साथ रिसर्च की बात करें या फिर यहां पर रिसोर्सेस की बात करें तो भैया टीचर्स आपको 24/7 डिपेंड करता है आपके ऊपर कि आप कितने लायक हैं उस चीज के। टीचर्स एक्स्ट्रा टाइम दे रहे नहीं दे रहे, बाकी वो है तो अवेलेबल 24/7 आपको सपोर्ट करने के लिए, चाहे वो रिसर्च हो, लाइब्रेरी तो फिर है ही, रिसोर्सेज के लिए आपके लिए बहुत ही वेल इक्विप्ड लाइब्रेरी यहाँ hansraj college में है। सेम टू सेम अगर बात करें तो टीचर यहाँ भी अवेलेबल है, और नहीं तो लाइब्रेरी की फैसिलिटी तो ऐसी है कि भैया तमाम किताबें आपको मिल जाएगी और आप वहां जाकर खुद से मेहनत करके ज्यादा अच्छे से रिसोर्स जो है वो ढूंढ सकते हैं। तो भाई टीचिंग मेथोडोलॉजी की बात हो गई, यहाँ पर रिसर्च की बात हो गई, और इसी के साथ जो है हमने कंपेयर किया किसको किसको, hansraj college versus Hindu college. और पढ़ने की बात करें तो पलड़ा कहां भारी है, हिंदू कॉलेज में। ऑब्वियस सी बात है, Ranking की बात कर ले हम, फैसिलिटी की बात कर ले और सारी चीजों की बात कर ले तो भैया हिंदू कॉलेज का पलड़ा थोड़ा सा भारी है hansraj college से। तो ऐसे ही वीडियोस के लिए आपको बना रहना है हमारे चैनल पर। दोस्तों में शेयर करना बिल्कुल मत भूलिए और चैनल सब्सक्राइब करना भी नहीं, क्योंकि सारी CUET की जानकारी मिलेगी इसी चैनल पर हमारे साथ। तो मिलते हैं अगली जानकारी के साथ, तब तक के लिए जय हिंद।
I hope you like this video.
For more such videos, keep watching our channel.
And do not forget to like, share and subscribe.